आज के इस वीडियो में बात करेंगे tracing paper के बारे में। tracing paper कहाँ यूज होता है, कैसे यूज करते हैं, किस किस जगह पे ये वाला पेपर आपको डिमांड में रहेगा, बिकेगा, आज उसके बारे में ये वाले वीडियो में बात करेंगे। तो नॉर्मली tracing paper वो transparent paper रहता है, पास से थोड़ा दिखाते हैं आपको। बेसिकली फ़ोटो पेपर बनाने वाले कंपनी ही tracing paper बनाते हैं। ये वाला वीएमएस का है और ये वाला देखिए ये डेस्मार्ट का है। तो इसका भी फ़ोटो पेपर मार्केट में अवेलेबल रहता है और वही बनाते हैं tracing paper भी। तो थोड़ा खोल के दिखाते हैं आप। ये रहा पेपर सब, ऐसा होता है, पूरा पतला रहता है, ट्रांसपेरेंट रहता है, आर पार सब दिखता है। ये होता है tracing paper. ये बेसिकली ए फोर साइज का ही आता है और ए फोर साइज ज़्यादा यूज होता है क्योंकि ए फोर साइज आपको फ़ोटो कॉपी करने में भी आसान रहता है। ये देखिए, ये रहा tracing paper, ट्रांसपेरेंट रहता है, आर, आर पर पूरा दिख रहा है, बहुत ही पतला रहता है। और अगर आपका शॉप किसी गवर्नमेंट ऑफिस जैसा कि तहसील ऑफिस या फिर कचहरी, कचहरी में उतना ज़रूरत नहीं पड़ा, तहसील ऑफिस या आरआई ऑफिस, जिस ऑफिस में ज़मीन का मेजरमेंट रहता है, ये बेसिकली डिजाइन देने के लिए यूज होता है। ये वाला पेपर ए फोर साइज का रहता है, ए फोर साइज ही रखिए। ए थ्री का भी आता है, मगर ए थ्री वाला साइज वो हाईली टाउन प्लानिंग, अगर आपका मेट्रो सिटी में दुकान है तो वहाँ पे रखिए, वहाँ पे टाउन प्लानिंग के लिए उस ऑफिस के बगल में अगर आपका दुकान है तो रखिए, वहाँ पे ही बड़ा वाला प्लानिंग के हिसाब से यूज होता है, तो उसी दुकान में आपको मिलेगा। बाकी ए थ्री साइज नॉर्मल तहसील ऑफिस या आर आई ऑफिस के पास में मिल जाएगा। तो इसमें आपका ज़्यादा आर्किटेक्ट लोग इसे यूज करते हैं और तहसील ऑफिस या आर आई ऑफिस में ज़मीन का नाप करने के लिए प्लॉट वगैरह थोड़ा माप जोख करने के लिए इसमें आपका प्लॉटिंग के हिसाब से स्केचिंग किया जाता है। तो ये रहा वो वाला पेपर। और चाहे इंटीरियर डिजाइन हो घर का, या फिर फैशन स्केचिंग हो, या फिर कुछ भी आर्ट वगैरह किसी का लेआउट देना है तो उसमें भी ये यूज होता है। अभी जो दो कंपनी आपको दिखाए हैं, वीएमएस और डेस्मार्ट का, ये वाला जो पेपर निकाले हैं, ये वाला दो कंपनी का जो पेपर हम टेन ईयर्स से यूज कर रहे हैं। तो ये बेसिकली इंकजेट प्रिंटर या लेजर प्रिंटर दोनों में ही ये वाला काम आता है।
tracing पेन या पेंसिल से यूज होता है, मगर ये वीएमएस और ये डेस्मेट वाला जो हम बेच रहे हैं तो ये वाला बॉल पेन, सेरामिक पेन, चाहे कुछ भी पेन, रोलर पेन आता है, उस समय में भी ये यूज हो जाता है। इसका भी जीएसएम के हिसाब से कैटेगराइज किया जाता है। ये वाला नब्बे पंचानवे जीएसएम का है, नाइन्टी से नाइन्टी फाइव जीएसएम। मगर मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप डेस्मार्ट के बजाय वीएमएस पेपर ये वाला जो है, ये वाला वीएमएस का ही tracing paper ख़रीदे, क्योंकि वीएमएस जो निकालता है वो दोनों प्रिंटर में यूज हो सकता है, बोथ लेजर प्रिंटर और इंकजेट प्रिंटर में भी। मगर डेस्मार्ट जो बनाता है वो सिर्फ आपको लेजर प्रिंटर में ही काम आता है, इंकजेट प्रिंटर में वो वाला काम नहीं आता है, उसका इंक ठीक से नहीं आता है, इंक बिखर जाता है। तो इसके लिए मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप वीएमएस वाला tracing paper ही यूज करिए। तो अभी जानते हैं इसका प्राइस कितना पड़ जाता है मार्केट में और होलसेल होलसेल में कितना पड़ जाता है। तो मार्केट में जितना कंपनी का भी tracing paper अवेलेबल है, सब का प्राइस नॉर्मली सेम ही पड़ जाता है। इसका प्राइस बेसिकली दो रुपये या दो रुपये दस पैसे के आसपास ही पड़ता है, ज़्यादातर दो रुपये बीस पैसे करके, तो मिनिमम दो रुपये एक पीस का पड़ जाता है। और ये आप मार्केट में तीन रुपये, चार रुपये या फिर पाँच रुपये में भी बेच सकते हैं। नॉर्मल तो पाँच रुपये में भी खुला बिक्री होता है ये वाला। वीएमएस वाला जो फ़ोटो पेपर हम आपको सजेशन किए हैं, जो इंकजेट और लेजर प्रिंटर में यूज होता है, वो थोड़ा महंगा रहता है, उसी का प्राइस है दो रुपये दस पैसे। बाकी जो डेस्मार्ट का हम नीचे रखे हैं कवर, और उसका जो प्राइस है वो आपको थोड़ा कम में मिल जाएगा, डेढ़ रुपये से दो रुपये के अंदर में मिल जाएगा। मगर ज़्यादा सेल वीएमएस का ही होता है, तो इसीलिए आप थोड़ा महंगा पड़ेगा, मगर वीएमएस ही रखिए। अगर टाउन एरिया छोड़ के गांव एरिया में आपका दुकान है तो वहाँ पे मत रखिए, यह सिर्फ ऑफिस के पास में ही बिकेगा।